हेलो डियर फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel net jrf adda में। फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे CENTRAL UNIVERSITY OF JAMMU के बारे में, जो एक बहुत ही फेमस यूनिवर्सिटी है। तो जहां से PhD ADMISSION के लिए नोटिफिकेशन आई है। तो आप राइट साइड में देख सकते हैं जहां की रेड कलर की लुकिंग हो रही है PhD ADMISSION 2023-24। तो इसको हम ओपन करते हैं। तो इसको ओपन करने के बाद जो यहाँ पर क्लिक here दिख रही है, फिर यहाँ से हम ओपन करते हैं और फिर इसको हम ओपन कर लेते हैं इसके एडवर्टाइजमेंट को। तो इसको हम डिटेल्ड डिस्कस करेंगे अभी कि इसमें क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। तो चलिए, ये ओपन हो चुका है और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि जो इसकी इशू डेट है वो 20 दिसंबर है। और उसके साथ साथ फ्रेंड्स, जो ये एडवर्टाइजमेंट दिया गया है इसमें बोला गया है कि PhD प्रोग्राम के लिए वही कैंडिडेट्स वैलिड होंगे जो एग्जेम्प्टेड कैटेगरी में आएंगे, यानी कि जो NET JRF या गेट क्वालिफाइड होंगे। तो इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया है उसके नीचे, तो इसको चलिए देखते हैं। दिया है the following are eligible to seek admission to the PhD program. Candidates who have completed, क्या कंप्लीट किया है जो कैंडिडेट्स ने सेमेस्टर वाइज अपना मास्टर डिग्री प्रोग्राम या फिर बैचलर डिग्री प्रोग्राम कंप्लीट किया है, यानी कि 4 इयर्स का अपना 4 इयर्स में 8 सेमेस्टर का एग्ज़ाम दिया है या फिर मास्टर डिग्री में 2 इयर्स में 4 सेमेस्टर का एग्ज़ाम दिया है और उसमें ग्रेडिंग सिस्टम फॉलो की गई है और उसके साथ साथ 60% मार्क्स हैं, तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं फ्रेंड्स। और इसके साथ साथ जो इस कैटेगरी में नहीं हैं जो भी कैंडिडेट्स है, तो उसके लिए दूसरा ऑप्शन है कि यदि आपने अपना क्वालिफिकेशन किसी फॉरेन कंट्री से किया है तो वो भी आपके लिए वैलिड माना जाएगा, बल्कि जिस भी यूनिवर्सिटी से आपने किया है बस वो मान्यता प्राप्त होना चाहिए। और उसके साथ साथ इसमें 5% का रिलैक्सेशन अदर कैटेगरी को मिलेगा, जैसे कि एस सी, एस टी या ओ बी सी हैं या फिर ई डब्ल्यू एस कैटेगरी हैं, तो उनको 5% की रिलैक्सेशन मिलेगी। और उसके साथ साथ जो भी कैंडिडेट एम फिल प्रोग्राम अपना 60% मार्क के साथ कंप्लीट किए हैं और उसमें ग्रेडिंग सिस्टम फॉलो किया गया है तो वो भी वैलिड माना जाएगा फ्रेंड्स। और उसमें जो आपको रिलैक्सेशन मिलेगा, यानी कि जो रिजर्व कैटेगरी के हैं जैसे कि S C, S T, O B C, तो इनको 5% की रिलैक्सेशन मिलेगी। और इसमें ई डब्ल्यू एस जो कैटेगरी हैं इन्हें भी रिलैक्सेशन मिलेगी 5% की। तो चलिए देखते हैं एलिजिबिलिटी और स्पेशलाइजेशन है जो सब्जेक्ट की, इसको यहाँ से देखते हैं। दिया है कि प्रोग्राम सब्जेक्ट नेम।
यहाँ सब दिया है, पर जो सीट है सब्जेक्ट का वो नहीं दिया है। तो वो इसलिए नहीं दिया है फ्रेंड्स, वो दिया है कि जो सीट डिपेंड करेगा वो फैकल्टी पर डिपेंड करेगा, जो फैकल्टी उपलब्ध होंगे उस पर डिपेंड करेगा। यहाँ देखिए नीचे दिया है कि the number of seat will dependent on the availability of faculty, तो जो फैकल्टी उपलब्ध होगी उस पर डिपेंड करेगा आपके सीटों की संख्या। तो चलिए इसको हम देखते हैं कि जैसे कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग है तो इसमें क्या एलिजिबिलिटी होना चाहिए। जैसे कि इसमें मास्टर डिग्री आपका रिलेवेंट सब्जेक्ट से होना चाहिए। कौन से सब्जेक्ट, जैसे कि एम टेक एम ई आपने जो किया है वो computer science engineering of information और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से होना चाहिए और उसके साथ साथ आपका जो यूनिवर्सिटी होना चाहिए वो मान्यता प्राप्त होना चाहिए। और इसमें जो स्पेशलाइजेशन है तो ये जो यूनिट यूनिट दिया है जो जो भी इसमें आपका स्पेशलाइजेशन होना चाहिए। इसी तरह और भी सब्जेक्ट हैं। इसी में एक दूसरा कैटेगरी दिया है computer science and information technology, तो इसमें भी आपका जो बोला गया है इसमें आपका एलिजिबिलिटी और स्पेशलाइजेशन होना चाहिए। और उसके साथ साथ जैसे कि और भी सब्जेक्ट हैं, जैसे कि मास कम्युनिकेशन है, केमिस्ट्री है, कंपैरेटिव रिलीजियन एंड सिविलाइजेशन है, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट है और इसके साथ साथ और भी सब्जेक्ट हैं जैसे कि बॉटनी है, मैथमेटिक्स है, हिंदी है, नैनो साइंस एंड मटेरियल्स है, जूलॉजी है, इकोनॉमिक्स है, मार्केटिंग है, फिजिक्स है और इसके साथ साथ है public policy and public administration है और electronics and communication engineering subject है। तो इसमें जितने भी आपकी एलिजिबिलिटी स्पेशलाइजेशन है तो जो भी आपका सब्जेक्ट होगा उसको अच्छे से देख लेना। और इसके साथ साथ है टूरिज्म एंड ट्रेवल मैनेजमेंट है, उस और फिर है नेशनल सिक्योरिटी स्टडीज़ है और फिर दिया है सोशल वर्क है। सोशल वर्क के साथ साथ ही फिर दिया एजुकेशन है या फिर आपका इन्वायरमेंटल साइंस है या फिर आपका सब्जेक्ट इंग्लिश है, बायोटेक्नोलॉजी, तो इतने सारे सब्जेक्ट दिए हैं फ्रेंड्स जिसमें से आपको सिलेक्ट किया जाएगा PhD प्रोग्राम के लिए। और फ्रेंड्स जो इसमें दिया है मोड ऑफ सिलेक्शन जो होगा फ्रेंड्स वो आपका सिलेक्शन होगा या आप net JRF या गेट क्वालिफाइड हो तभी, यानी कि आपका मास्टर सिर्फ मास्टर डिग्री वैलिड नहीं माना जाएगा। और उसके साथ साथ जो आपका क्वालिफाइड माना जाएगा, जो आपका सिलेक्शन होगा फ्रेंड्स, तो सिलेक्शन आपका इस बेस पर होगा जैसे कि आपने net JRF या गेट क्वालिफाइड किया है तो फ्रेंड्स उससे आपका फिफ्टी परसेंट मार्क्स बनेगा। और उसके साथ साथ जो आपने अपना प्रपोजल तैयार किया है तो वो जब आप प्रेजेंटेशन करेंगे उस यूनिवर्सिटी में और इंटरव्यू देंगे तो उससे आपका फिफ्टी परसेंट मार्क्स बनेगा। और उसके साथ साथ जो दिया है फ्रेंड्स रिजर्वेशन मिलेगा फ्रेंड्स।
तो रिजर्वेशन दिया है सीट्स की, तो वो रिजर्वेशन है जैसे कि जो गवर्नमेंट का एक्ट बना है फ्रेंड्स, उसके अनुसार मिलेगा रिजर्वेशन। जैसे कि दिया है, यहाँ दिया है central university institution reservation of seat act 2006, the personal with disabilities equal opportunity protection of right and full participation act 1995 और दिया है and the right of personal with disabilities act 2016। तो इसके तहत आपको रिजर्वेशन दिया जाएगा। और इसके साथ साथ इसमें दिया है जो कंप्ली कंप्लीशन ऑफ एडमिशन फॉर्मेलिटीज़, इसमें जो भी कैंडिडेट्स इसको कंप्लीट करेंगे वही इसके लिए वैलिड माने जाएंगे। और फ्रेंड्स जो आपका दिया है लिंक, यहाँ से आप सब कुछ देख पाएंगे। इस लिंक पर वेबसाइट पर जा कर के जो कुछ भी आपको देखना होगा डिटेल से। और यहाँ जो दिया है फ्रेंड्स डेट दिया है, जैसे कि जो स्टार्ट है ऑनलाइन की एप्लीकेशन की वो है 22 दिसंबर 2023 से, और जो सबमिशन की लास्ट डेट है वो 5 जनवरी 2024 से। और उसके साथ साथ जो आपका एप्लीकेशन फ़ीस है तो जो कैटेगरी वाइज दिया है, जैसे कि अनरिजर्व कैटेगरी के हैं और O B C E W S हैं तो उनकी वन थाउजेंड रुपीज़ है, और S C S T P W category की हैं तो उनके फाइव हंड्रेड रुपीज़ चार्ज है। और उसके साथ साथ फ्रेंड्स इसमें जो submission of application form and documents देखना है तो जो आपका डॉक्यूमेंट्स रहेगा फ्रेंड्स, जैसे कि जो आपने मास्टर डिग्री में फाइनल मार्कशीट मिला है वो सर, वो आपका सर्टिफिकेट लगेगा। और उसके साथ साथ जो आपने net JRF या गेट क्वालिफाइड किया है तो उसका सर्टिफिकेट और उसके साथ साथ आपका कैटेगरी सर्टिफिकेट लगेगा। और उसके साथ साथ जो फ्रेंड्स आप एडमिशन लेंगे तो इस लिंक पर जा कर के आप एडमिशन ले पाएंगे जो कि यहाँ दिया गया है। और उसके साथ साथ यदि आपको कोई भी क्वेरी पूछना हो तो आप ही इस ईमेल के ज़रिए अपना क्वेरी क्लियर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज की इतनी थी इन्फॉर्मेशन, फिर मिलेंगे एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। और आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you.